लॉकडाउन में सारे प्राइवेट स्कूल्स में ऑनलाइन क्लास हो रहा है, हो रहा है, मोबाइल पे क्लास करते हैं लोग, कंप्यूटर पे क्लास करते हैं। वो जो सरकारी स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है उसको कौन क्लास करवा रहा है? आपने सुना किसी मुख्यमंत्री के मुंह से कि सरकारी जो क्लासेज है उसमें हम ऑनलाइन करवा रहे हैं क्लास, हर बच्चों को हम दे रहे हैं घर में एक
मंदिर मस्जिद हिंदू धर्म जाति मजहब का जो राजनीति था उसे अब लोग पक चुका है। अब लोगों को रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए।
पैंतीस, मैंने आपको बोला पैंसठ सत्तर प्रतिशत जो इलेक्टोरेट है, जो वोटर है वो युवा है, और युवा वोटर की जो आवश्यकता है वो नौकरी है। अब राम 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 कर देने से भाई जेबी में पाई नहीं है, वो कितना आदमी काली मंदिर में जा रहा है, सब तो बाजार में घूम रहा है। वो जाएगा चाउमीन खाने, उसके, उसके, उसको बढ़िया जीन्स चाहिए, कहाँ से करेगा? उसके जेब में पैसा रहेगा तब तो करेगा, जेब में पैसा है तब राम जी ठीक हैं, तब, तब अल्लाह जी ठीक।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mithila Dastak. आज पुनः मधुबनी के गंगा सागर पोखर पर उपस्थित हैं और यहाँ हम चर्चा करेंगे बिहार की राजनीति पर, जो वर्तमान में किस मुद्दा पर बिहार की राजनीति चल रही है। इस मुद्दा को लेकर के हम अपने इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़े हैं रणधीर कुमार झा जी। कहना था कि तेजस्वी जी नौवीं फेल का ये मुद्दा लगातार विपक्ष के माध्यम से उठाया जा रहा है, एनडीए का ये मुद्दा भी रहा है और इस चुनावी जहां भी जनसभा हुई है उसमें नौवीं फेल जो है सो किस प्रकार से मुख्यमंत्री पद को संभालेंगे, क्या इस ये मुद्दा जो है सो कितना राजनीतिक के दृष्टिकोण से जो सो कारगर है या ये, ये प्रभावित करेगा अगले पाँच साल के लिए?
देखिए, इसका उदाहरण मैं आपको देना चाहूँगा। एक भारत के एक बड़े सफल मुख्यमंत्री हुए, उनका नाम था के कामराज। के कामराज तमिलनाडु के मुख्यमंत्री थे 1965 ईस्वी में, 60 से 70 के बीच में वो, वो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री थे। उन्होंने वो पांचवी कक्षा वो सिर्फ पास थे और समाजवादी आंदोलन में, नेहरूवियन समाजवादी आंदोलन के जो सबसे प्रखर नेता रहे। हम लोग कहते हैं इस जमाने में सरकार क्या कर रही है, मिड डे मील कर रही है, बड़ा अचीवमेंट करते हैं। क्या आप जानते हैं कि पैंसठ में के कामराज ने मिड डे मील स्कीम लाया। आज तमिलनाडु कहाँ है? तमिलनाडु में आज द्रविड़ियन मतलब पिछड़े लोग, दलित लोग राज करते हैं। सवर्णों का चला गया व्यवस्था, चाहे अन्ना A D I D M के आएगा चाहे डी एम के आएगा, है ना। इसकी शुरुआत कब हुई? पैंसठ में किस मुख्यमंत्री ने की? जो पांचवी पास था, के कामराज ने। आपके पास सामाजिक चेतना होनी चाहिए, आपके पास राजनीतिक समझ होनी चाहिए। काम कौन करता है? नीतीश जी कहते हैं कि हम कानून व्यवस्था ठीक कर दिए, क्या लाठी लेके जाते हैं चौकीदारी करने? हाँ, वो थाना में बैठे रहते हैं, कानून व्यवस्था ठीक कर दिए कि वो तो अपना एक अपने ऑफिसर्स के साथ मीटिंग करते हैं, ऑफिसर्स करते हैं, अलग-अलग वर्ग के पढ़े लिखे लोग होते हैं जो कंपटीशन से आते हैं और उनका काम होता है व्यवस्था संभालना। आप सिर्फ एक राजनीतिक नेतृत्व देते हैं, आप सामाजिक दिशा बताते हैं कि इस तरफ हमको चलना है, और वो चलने के लिए जरूरी नहीं है कि आप एमबीबीएस हैं, आप, आप, आप एफआरसीएस लंदन हैं। तो अगर ऐसा होता तब तो आप हिंदुस्तान के 10 जो सबसे टॉप है उसको चुन लीजिए और सब स्टेट का चीफ मिनिस्टर बना दीजिए, तो बड़ा बढ़िया हो जाएगा। देखिए, ये सब मुद्दा भटकाने वाली बात है। अब इसके जवाब में लोग पूछ ले कि इंटायर पॉलिटिकल साइंस वाले प्रधानमंत्री हैं हमारे, अब ऐसा कौन सब्जेक्ट होता है भाई इंटायर पॉलिटिकल साइंस? एक इंटरव्यू में प्रधानमंत्री जी कहते हैं उन्हें लगभग 2000 ईस्वी में कि मैं इसलिए सफल हुआ कि मैं ज़्यादा पढ़ा नहीं 2005 में, मतलब मैं सिर्फ पांचवी कक्षा पास हूँ। तो लेकिन आज के समय में जो उनके समर्थक लोग हैं वो कहते हैं कि हमारे बड़े सख्त और मजबूत प्रधानमंत्री हैं। शिक्षा का ज़रूर महत्व है, लेकिन और एक और मैं इसमें एक बात जोड़ना चाहूंगा कि इसमें आप देखिए कि तेजस्वी यादव है कौन। तेजस्वी यादव के घर में दो मुख्यमंत्री हुए, उनके माताजी भी और उनके पिताजी भी। सामान्य बिहार का हर व्यक्ति के पास नकली डिग्री है। नीतीश जी के जमाने में सारा कॉलेज बंद है, क्लास कहीं होता नहीं है, स्कूल में क्लास होता नहीं है, सबके पास फर्जी डिग्री है।
ऐसा तो छुपाते भी नहीं ना है तेजस्वी जो हमने भी पास नहीं है।
बिल्कुल, मैं वही बोल रहा था कि मुख्यमंत्री का बेटा था, वो दिल्ली में क्रिकेट खेल रहा था, वो
कहीं से भी सर्टिफिकेट ले सकता था, जिस समय उनका एडमिनिस्ट्रेशन था, शासन में था, उसमें तो कोई भी डिग्री ले सकता था।
बिल्कुल। और, और लालू यादव की दूसरे पुत्रियों, जैसे एक उनकी बेटी है वो, वो मीसा भारती है, वो डॉक्टर है, उनके बारे में कहा जाता है कि वो फर्जी डिग्री है उनका, वो पढ़ी नहीं, वो तो उनके पास समझ नहीं है डॉक्टरी की, लेकिन उनके पास डिग्री है।
भारती है,
तेजस्वी ने तो वो काम नहीं किया, वो क्रिकेट खेल रहा था, वो डिग्री ले सकता था।
पारदर्शिता है
पारदर्शिता है, ईमानदारी से उसने एक्सेप्ट किया कि नहीं मेरा पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है।
वो। अच्छा, अच्छा,
था, वो रणजी खेल रहा था, वो क्रिकेट खेल रहा था, अब सफल नहीं हुआ वहां पे तो हजारों लोग क्रिकेट खेलते हैं, अब सब भारतीय टीम में नहीं आ जाते हैं।
ऐसा तो सचिन तेंदुलकर के बारे में बोला जाता है कि शिक्षा का स्तर कुछ कम था, लेकिन जहां तक देश का नाम रोशन करने के लिए क्रिकेट के क्षेत्र में उन्होंने बहुत माने जो कहना चाहिए उससे ज़्यादा करके दिखाया है।
नहीं, और क्रिकेट के क्षेत्र में ही नहीं, उसके अलावे भी जो सामाजिक क्षेत्र है उसमें सचिन तेंदुलकर का योगदान देख लीजिए, बहुत ज्यादा योगदान, उनकी समझ देख लीजिए। यूएन के वो, वो, वो रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो बात करते हैं, वो अभी भी मैट्रिक फेल ही हैं, वो मैट्रिक पास नहीं कर पाए सचिन तेंदुलकर, अभी भी वो मैट्रिक फेल ही हैं, मैट्रिक में उनको बयालीस परसेंट से कम नंबर आया था।
अच्छा।
देखिए ये सब बहानेबाजी है। वह मैंने फिर बोला, nitish kumar कहते हैं कि हमने लॉ एंड ऑर्डर ठीक कर दिया, तो आप कोई जम, आप कोई हवलदार हैं, कोई the, the, लाठी लेके आप लॉ एंड ऑर्डर ठीक किए कि आप अपना दरोगा से ठीक करवाए, आप अपना डीजी से ठीक करवाए? तो तेजस्वी के पास क्या होगा? तेजस्वी को खुद जाके यहाँ पे कलम कॉपी लेके करना है? नो।
अच्छा, पिछले पंद्रह साल का जो भूत है जो दिखा रहा है एनडीए वर्तमान जो चुनावी मुद्दा को लेकर के, क्या इस पर जो है सो इसका प्रभाव जो है सो तेजस्वी पे कुछ पड़ सकता है या नहीं?
देखिए पिछले, पिछले पंद्रह साल में बिहार में एक स्थिर सरकार थी। आ, कुछ एक बीच में एक डेढ़ साल यूपीए के साथ आए, पलटी मार के उधर गए, लेकिन कम से कम व्यवस्था मोटा मोटी स्थिर रही, चाहे यूपीए के साथ रहे, महागठबंधन के साथ रहे नीतीश जी, या एनडीए के साथ रहे। अब इस पंद्रह साल की वो सबसे बड़ी उपलब्धि क्या बताते हैं? वो बताते हैं,
वो अचीवमेंट मुद्दा होना चाहिए था।
वो बताते हैं कि हमने लॉ एंड ऑर्डर ठीक कर दिया। बताए भैया, मुझे बोलिए कि लॉ एंड ऑर्डर ठीक कर दो, तो मैं यहाँ के एसपी से बात करूंगा, यहाँ का एमएलए एमपी एसपी से बात करें। भैया एसपी पुलिस प्रशासन का काम है, अब एक बार ऑर्डर दीजिए कि भैया दो महीना में ठीक हो जाना चाहिए। इसमें पुलिस मतलब मुख्यमंत्री का क्या योगदान है कि हमने लॉ एंड ऑर्डर ठीक कर दिया? अब इसमें आपका सारा समय चला गया।
आप स्कूल्स की हालत देख लीजिए, जिस स्कूल में 40 विद्यार्थियों के पढ़ने का सीट है, उस स्कूल से 500 आदमी मैट्रिक का फॉर्म भरता है।
अभी तो बच्चे जो जितना पढ़ने के लिए स्कूल में पहुँचते हैं बोरा लेकर के ही पहुँचते हैं, क्या इस यहाँ सुधार नहीं देख रहे हैं? ये ये भी तो इस पर भी जो अगला सरकार जो आने वाला है, चाहे नीतीश का है या क्या कहते हैं गठबंधन का है, तो क्या इस पर कुछ कारगर उपाय किया जा सकता है?
देखिए, सामाजिक, वैसे तो हम लोग में सामाजिक परिवर्तन बहुत हुआ है, लेकिन मैं कल भी एक बात बोल रहा था, कुछ लोगों के साथ मेरी बात हो रही थी तो, कि अब जैसे पैसे वाले लोग हैं, जैसे जो मध्य वर्ग है, हर वर्ग में जो मध्य वर्ग है, जो नौकरी वसुधा वर्ग है, वो अपने बच्चे को अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाता है। गरीब बच्चा जो सरकारी स्कूल में पढ़ता है, इस लॉकडाउन में सारे प्राइवेट स्कूल्स में ऑनलाइन क्लास हो रहा है, हो रहा है, मोबाइल पे क्लास करते हैं लोग, कंप्यूटर पे क्लास करते हैं। वो जो सरकारी स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है उसको कौन क्लास करवा रहा है? आपने सुना किसी मुख्यमंत्री के मुंह से कि सरकारी जो क्लासेज है उसमें हम ऑनलाइन करवा रहे हैं क्लास, हर बच्चों को हम दे रहे हैं घर में एक मोबाइल, लैपटॉप? नहीं,
तो ऐसा तो नहीं हुआ है, लेकिन वो बच्चा तो बाधित हो रहा है,
हो गया ना। और असली आबादी तो उसी की है।
कल मैंने झंझारपुर में एक मुसहरी में मुसहरी परिवार में गया, उस बच्चे से पूछा क्या पढ़ाई कर रहे हो, तो बोला कि स्कूल बंद है।
स्कूल बंद है, उसके लिए स्कूल बंद है मतलब उसके लिए जीवन बंद है। आप समझिए इस बात को। सरकारी स्कूल में बिहार के 70 से 75 प्रतिशत आबादी लोग पढ़ते हैं। ये वही लोग हैं जो गरीब हैं। अब मैं जाति पर नहीं जाऊंगा, हर जाति के लोग जो आर्थिक रूप से बहुत पीछे हैं उन्हीं के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं। आपके पास अगर गांव-गांव में निजी स्कूल है, अगर आपके पास थोड़ा सा भी सामर्थ्य है तो आप अपने बच्चों को अंग्रेजी स्कूल में दे देते हैं,
ऐसा अमूमन देखा जाता है।
देखा जाता है। लेकिन जो जो सबसे पीछे निचले पैदान पर है, जो गरीब है, मजदूर है, अब उसके बच्चे के पास क्या रास्ता है? सरकारी स्कूल। सरकारी स्कूल में पढ़ाई होता है। आप बिहार के किसी भी समाहरणालय में चले जाइए, समाहरणालय में कलेक्टर साहब ड्यूटी किससे लेते हैं? नियोजित शिक्षक से। उसको रिक्रूट किया है शिक्षक के लिए और उसे प्रशासनिक काम करवा रहा है। वो पढ़े नहीं पढ़े उसे मतलब नहीं है।
चलिए, विकास के मुद्दा पर हम लोग बहुत बात कर लिए हैं। एक मुद्दा था कि राजनीतिक मुद्दा जो अभी वर्तमान में दौड़ रहा है, जो पहले के चुनाव में धर्म के आधार पर मुद्दा बनता था, हिंदू मुस्लिम जो मुद्दा बनता था, इस बार के चुनाव में एक अलग तरह का मुद्दा बना है रोजगार का।
जी जी।
और इस रोजगार को मुद्दा जो है सो पहले तेजस्वी यादव ने उठाया, बाद में जो है सो एनडीए भी इसको अपने कार्यक्रम में शामिल किया। तो क्या ये संकेत कैसा है, ये ये संकेत कैसा है?
देखिए, ये ये कोई भी आदमी जो थोड़ा सा भी जिसमें संवेदनशीलता है और जो थोड़ा सा भी डाटा जानता है, डेटाबेस जानता है, वो देखेगा कि जो भारत देश की आबादी है उसमें 130 करोड़ में 65 से 70 प्रतिशत लोग 30 साल से कम उम्र वाले हैं।
और
जी, ऐसा ऐसा अधिकांश जितना भी कार्यक्रम देखे हैं उसमें बच्चे यही बात उठा रहे हैं, रोजगार रोजगार रोजगार। तो ये ये मुद्दा जो है सो लगता है इंटरनेशनल और नेशनल मुद्दा जो है सो बनने के कगार पर है।
अब ये एकदम एकदम सही बात है। और ये जो 30 साल से कम के लोग हैं, ये किस चीज से परेशान हैं? इनको तो अब ये देख रहे हैं कि उनके पिताजी के पास जो थोड़े बहुत पैसे हैं, इनसे पढ़ा के संघर्ष करके इसको पढ़ाया, अब उसकी शादी नहीं होगी, वो परिवार कैसे बनाएगा, वो अपना जिंदगी कैसे चलाएगा? कहीं कोई नौकरी कर रहा है, कोई पाँच हजार, हर आदमी जो घर छोड़ के आप चले जाइए कल पंजाब जाइए मजदूरी करने, है ना, आपका शोषण होगा। आपके पास हाथ में काम नहीं है। लॉकडाउन, ये जो कोरोना कोविड क्राइसिस आया, इसमें तो और बेरोजगारी की इंतहा हो गई। मजदूरी जो फैक्ट्रीज में काम कर रहे थे सब बंद है, लोगों के पास पैसे नहीं है, पैसे नहीं है तो सामान नहीं खरीद रहे हैं, सामान नहीं खरीद रहे हैं तो कंपनियां बंद हो गई हैं। तो जो लोग नौकरी कर रहे थे वो भी बेरोजगार हो गए, और जो क्योंकि नौकरी करने वाले भी बेरोजगार हो गए और जो ऑलरेडी बेरोजगार थे वो तो बेरोजगार थे ही, तो ये कंपाउंड हो गया। मतलब रोजगार का इशू, रोजगार वाले लोग भी बेरोजगार और जो ऑलरेडी छात्र थे वो भी बेरोजगार, तो ये दोनों मिलके जो कंपाउंड इशू बन गया। यही कारण है कि जो रोजगार का इशू है वो आज बहुत, अब पेट में रोटी रहेगा तब ना राम,
कल तक जो है सो जो एनडीए वाले जो भी मुद्दा लाते थे उसके पीछे सारे दल जो है विपक्ष के दौड़ते थे, आज तेजस्वी के पीछे पीछे क्यों दौड़ रहा है मुद्दा को लेकर?
क्योंकि उनको भय है, क्योंकि उनको भय है। वो जानते हैं कि जो 35, मैंने आपको बोला पैंसठ सत्तर प्रतिशत जो इलेक्टोरेट है, जो वोटर है वो युवा है, और युवा वोटर की जो आवश्यकता है वो नौकरी है। अब राम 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 कर देने से भाई जेबी में पाई नहीं है, वो कितना आदमी काली मंदिर में जा रहा है, सब तो बाजार में घूम रहा है, वो जाएगा चाउमीन खाने, उसके, उसके, उसको बढ़िया जीन्स चाहिए, कहां से करेगा? उसके जेब में पैसा रहेगा तब तो करेगा, जेब में पैसा है तब राम जी ठीक हैं, तब तब अल्लाह जी ठीक हैं, सब कुछ ठीक है। अल्टीमेट जो मेन मुद्दा है वो है काम, रोजगार। और क्योंकि सरकार जानती है कि अभी कोरोना के स्थिति के बाद और, और पिछले पाँच सात साल से बेरोजगारी धीरे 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 हमारी बढ़ रही है, सरकारें चाहे nitish kumar हो चाहे विभिन्न राज्यों की सरकार हो, इस क्षेत्र में कुछ कर नहीं पा रहे हैं, पता नहीं, ध्यान नहीं है, या सोचते हैं कि एक इलेक्शन से दूसरे इलेक्शन कैसे जीता जाए, इसी लक्ष्य को और सत्ता प्राप्ति के लक्ष्य में है। जो ऑब्जेक्टिव मेन है कि एम्प्लॉयमेंट और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, वहां पे हम पीछे हैं, और उस पीछे हैं तो उसका जो एक डायरेक्ट फॉल आउट है वो ये है कि हम लोग बेरोजगारी हमारे देश में बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ेगी तो वोटर तो युवा ही है।
ऑब्वियसली जहाँ तक देखते हैं कि डेवलपमेंट की बात करते हैं, सड़क है, बिजली है या स्कूल का भवन है, ये तमाम चीज़ बनी है। लेकिन यही मुद्दा हम आपसे करना चाहेंगे जो एनडीए लगातार कई वर्षों से, कई पंचवर्षीय से अपने मुद्दा बना करके हिंदू मुस्लिम के मुद्दा पर इलेक्शन लड़ते रहे हैं, युवाओं को उपेक्षित किया है। तो ऐसे में जो ये आक्रोश है या जो तेजस्वी के पीछे ये दौड़ रहा है, पीछे भाग रहा है, ये वोट में बदलेगा या नहीं?
बिल्कुल बदलेगा, वो पहले वाली बात अब नहीं रही। मंदिर मस्जिद, हिंदू धर्म, जाति मजहब का जो राजनीति था उसे अब लोग पक चुका है।
आप लोगों को रोज़गार चाहिए, शिक्षा चाहिए। हाँ, कुछ काम हुआ है बिहार में। nitish kumar जब पहली बार सरकार में आए थे तो कुछ काम किए, रोड बनाए, कुछ काम किए, लेकिन सिर्फ रोड बन जाना ही समस्या का समाधान नहीं है। अच्छे रोड रहेंगे और लोगों के पास रोज़गार ही नहीं रहेगा तो रोड पर क्या रोज़गार होने से फ़ायदा है, रोड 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 बनने से तो फ़ायदा है ही। रोज़गार आएंगे तब तो लोग बाइक लेंगे, कार लेंगे, मोटरसाइकिल लेंगे, चलाएंगे, तब उसका एक अलग रौनक आएगा। हाँ, मैं अच्छे सड़क पर चल रहा है, सड़क है और मेरे पास साइकिल भी नहीं है, बाइक भी नहीं है, तो उस क्या उचित है उस रोड रोड।
अच्छा, दो चेहरा वर्तमान में मुख्यमंत्री के दौर में रेस में एक दूसरे को आगे पीछे करते हुए देख रहे हैं। ऐसे में तेजस्वी का चेहरा सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाला है वोट बैंक पर, या nitish kumar का 15 साल का एक्सपीरियंस वोट जो है, एक्सपीरियंस जो है सो वोट बैंक पर जो है प्रभावित करने वाला है?
जी नहीं, nitish kumar का प्रभाव ख़त्म हो गया है। तेजस्वी ने युवाओं के युवाओं के मन की बात जान लिया है और उस मुद्दे पे वो बात करते हैं और उस मुद्दे से लोग उनको साथ जुड़ रहे हैं, युवा जुड़ रहे हैं, रोज़गार की बात पर जुड़ रहे हैं।